Hi guys, welcome you all to the channel. आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है because एक supreme court का latest judgement आपके साथ डिस्कस करूंगा जो आप अपने केस में यूज़ कर सकते हैं और अपने केस में आप फेवरेबल ऑर्डर ले सकते हैं माननीय supreme court या हाई कोर्ट या ट्रायल कोर्ट के द्वारा। तो देखिए, मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात डिस्कस करना चाहूँगा आपसे, because कभी कुछ लोगों का कंप्लेन आता है कि सर मैंने आपका जजमेंट यूज़ किया, आपने वो जजमेंट बताया था वो यूज़ किया, बट फिर भी मुझे कोई रिलीफ नहीं मिला। तो देखिए, होता क्या है कि सारे केस जो केस होते हैं एकदम सिमिलर नहीं होते, उनके फैक्ट्स सर्कमस्टेंसेस डिफरेंट होते हैं, एक केस से दूसरा केस बहुत ही डिफरेंट होता है। और ये भी मैटर करता है कि आर्गूमेंट्स कैसे हुए कोर्ट के, और कोर्ट में एडवोकेट साहब आपके जो थे उन्होंने कैसे रिप्रेजेंट करा, और बहुत सारे फैक्टर्स रोल प्ले करते हैं आपका जब ऑर्डर आता है तो। और वैसे भी मैंने आपका जो केस है वो तो पढ़ा नहीं है कि मैं बता दूं कि ये उसमें जजमेंट लगेगा और फिर आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हुआ तो आप मुझे ब्लेम कर सकते हैं। वैसे भी मैंने Disclaimer में ये सारी चीज़ें डाल के रखा हुआ है, बट स्टिल मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप देखें कि जो जजमेंट यूज़ कर रहे हैं आपके फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस आपके केस के अकॉर्डिंग है कि नहीं। अगर आपका केस डिफरेंट है और कोई जजमेंट आप यूज़ कर लेते हैं तो it doesn't mean कि वो जजमेंट आपके केस में सपोर्ट करेगा और आपको हेल्प करेगा। एनीवे, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले I would like to request, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब the channel, video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो ये जो केस था वो डीवी का केस था। डीवी के केस में जो एप्लीकेंट वाइफ थी उसने डोमेस्टिक वायलेंस का केस फाइल करा था और उसने ये एलेज किया था कि जो जो प्रेग्नेंट थी, सेवन मंथ्स की प्रेग्नेंट थी, तो उसे घर से बाहर निकाल दिया गया था धक्के मार के, और डीआई रिपोर्ट के लिए फाइल लगा हुआ था। तो डीआई रिपोर्ट अभी तक नहीं आया था, डीआई रिपोर्ट अवेटेड था। तो जो एप्लीकेंट थी उसके साइड से एप्लीकेशन लगाया गया कि जो डीआई रिपोर्ट है उसके बिना ही कोर्ट को प्रोसीड करना चाहिए, बट कोर्ट ने क्या किया, ट्रायल कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया उसके एप्लीकेशन को और प्रोसीड करने से मना कर दिया। देखिए, कई बार ये होता है कि supreme court हाई कोर्ट के जो जजमेंट्स होते हैं ट्रायल कोर्ट नहीं मानता उन्हें, और प्रैक्टिकली भी ऐसा होता है। मैं समझ सकता हूँ कि बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि supreme court हाई कोर्ट के जजमेंट आप लगाते हैं वो ट्रायल कोर्ट नहीं मानता है उन चीज़ों को। But the reality is law है, पर्टिकुलर लॉ है, उस लॉ से कोई बाहर नहीं जा सकता, चाहे मैं हूँ, आप हो, कोर्ट हो, कोई भी उस लॉ के बाहर नहीं जा सकता है, and everyone is bound by it. सबको वो मानना पड़ेगा और सब उसी के विदीन वो पर्टिकुलर लॉ, पर्टिकुलर सेक्शन के विदीन काम करना पड़ता है। तो हम अगर इस मैटर की बात करें तो हाई कोर्ट में मैटर जाता है, एप्लीकेंट के जो लॉयर है वो वो बोलते हैं कि विदाउट dir भी प्रोसीड किया जा सकता था इस मैटर में, बट कोर्ट ने प्रोसीड नहीं किया। और supreme court का latest judgement भी था रिसेंटली, प्रभा त्यागी वर्सेस कमलेश त्यागी, जिसमें supreme court ने क्लियरली बोला था कि जो dir है उसके बिना भी कोर्ट प्रोसीड कर सकती है, D I R is not mandatory, D I R के बिना भी जो कोर्ट है उस प्रोसीड कर सकती है और केस को आगे बढ़ा सकती है।
बट जो अपोजिट पार्टी के काउंसिल थे उन्होंने कहा कि कैसे प्रोसीड कर सकती है, because जब तक D I R आएगा नहीं तब तक क्लियर पिक्चर को कोर्ट में आएगा नहीं क्या हुआ था एप्लीकेंट के साथ, कैसे, कब, क्या, जो भी इंसिडेंट है रियल इंसिडेंट कोर्ट के सामने नहीं आ पाएगा। बट supreme court ने कहा कि without D I R, supreme court ने सारे मैटर्स को सुना और क्रक्स ऑफ the story ये है कि supreme court ने इसमें कहा कि विदाउट D I R भी कोर्ट प्रोसीड कर सकता है और मैटर को डिसाइड कर सकता है। ऐसा नहीं कि D I R का आने तक का वेट करेगा, without D I R D I R court proceed कर सकता है। और ये मैटर था Mamta Mamta and another versus state of U P, जिसमें supreme court ने क्लियरली कहा था कि विदाउट D I R भी कोर्ट जो है वो प्रोसीड कर सकता है, जैसे कि पहले भी जजमेंट्स में supreme court ने कहा था। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और आप ऐसा सिमिलर कोई सिचुएशन फेस कर रहे हैं, कोई केस फेस कर रहे हैं, तो आप इस जजमेंट का यूज़ करके अपने केस में हेल्प ले सकते हैं। Thank you.